पसीने वाली बफू हाई रबारे नास पीटी पसीने बहा बहा के पूरे घर में पसीने की बाड़ को बुलावा दिया है तुन्हे अरे तुम मैं क्या करू माजी आप भी बताओ रब भगवान से गुहार लगाओ के उठा ले मुझे ये कहानी है अक्षरा की जिससे शादी के पहले से बहुत पसीना आता है फिर चाहे वो गर्मी हो या बरसाद हो या पर ठंड हो शादी तो जैसे तैसे हो जाती है अक्षरा के पती रनवीर को ये बात पताने ही होती कि अक्षरा को इतना ज्यादा पसीना आता है और नाहीं उसकी सास कौशलिया और ससुर ब्रीज मोहन को पता था लेकिन वक्त के साथ साथ कुछ ही दिनों में अक्षरा के पसीने से सभी को काफी दिक्कत होने लगती है तो चली होते हैं रूबरू इस पसीने वाली पहु से अक्षरा पसीने से लदी हुई थी और उससे पहुत ज़्यादा गंदी बद्बू आ रही थी जिससे सभी अपने नाग पर हाथ रख लेते हैं अए रोबाओ इतने गंदी बद्बू तो घटल की भी नहीं आती है सीरियोसली यार उक्षरा तुमारे पसीने की बद्बू दूर दूर तक आ रही है तो मैं किसी बरफिले इगलू में बैटकर खाना नहीं बना रही हूँ इतनी गर्मी है दो मिनिट गैस की सामने खड़े रहो तो पूरा पसीने से ना लेते हो आप इतनी भायंकर गर्मी है अगर इतनी प्रॉबलम है तो लगा लो ना रसोई में भी इसी हाँ लगा लेते हैं वैसे भी तेरे माय के वालों ने हमें ट्रेक भरके नोटों की गड़ी जो दी है हैं क्यों बात करती है मैं भी चूला चौका कर चुकी हूँ लकिन इतना पसीना मुझे तो कभी नहीं है ऐसे ही एक दिन कौशिला देखती है कि खाना बनाते समय अक्षरा के माथे का पसीना टपक कर कणाई में गिर रहा है हाय रबा अरे करम जलियों की महारानी यह दख दख यह तेरे पसीने की टंकी का लिकेज बहके अब हमारे खाने में भी टपक रहा है अब अपना खारा पानी तो नमक के तोर पर इस्तमाल करेगी क्या हमारे खाने में माजी मैंने जान मुझका नहीं किया है और रही बात पसीने के टपक में की तो इसी बहाने ये घटे की सब्जीना और भी नमकीन और स्वादिश्ट हो जाएगी मेरे पसीने के मिलावट से मैं जानी हूँ बात रूम क्योंकि मुझे तो तेरी बातों को सुनकर और ये खाना देखकर उल्टी आ रही है आज तो कुछ नहीं पकाएगी आज हम तिनों तुझे छोड़कर बसंद भोज नाला ही चले जाएंगे तो अकेले ही चकते बैट अपने पसीने से भरे हुए ये अगले दिन जब रनवेर दफतर से घर आता है तभी वो अपने कमरे में अक्षरा से कहता है अक्षरा कल बॉस की वाइफ का बर्डे है इसलिए उन्होंने हमें खास न्याता दिया है तो तुम और मैं कल पार्टी में जाएंगे मैं ब्लैक कोट पैनूँगा तो तुम ब्लै किसी होगी लेकिन फिर भी ना तुम पूरी पाफियूम की बॉटल को अपने उपर छिड़क के ही चलना एक क्या मैं तो कहता हूं अब पाच चाहे बॉटल को छिड़क लो ना क्योंकि अगर किसी ने तुम्हारे पसीने की बद्बो को सोंग लिया ना तो फाल तुमें सीन क करफियूम की बॉटल को अपने उपर छिड़क कर सच धच के रनवीर के साथ पार्टी में चली जाती है पार्टी में ऐसी थी इसलिए पहले के 15 से 20 मिनिट तो कुछ भी नहीं हुआ लेकिन उसके बाद से जो अक्षरा को पसीने छुटने शुरू हुएं कि बस वो पसीने स भी करगिली होती ही जा रही थी और उसकी बहुत गंदी बद्बु भी आने लगी जिसको सुनकर पार्टी की गैस्ट आपस में बात कने लगें अरी ये इतनी गंदी बद्बु कहां से आ रही है शायद किसी के जुराबों की गंदी बद्बु है ये जुराबे नहीं, मामला कुछ और ही है जनाब, इतनी बड़ी फाइव स्टार पार्टी में पता नहीं कहां से गुजगया कोई गटर का कीड़ा तबी रनवीर अक्षरा को धीरी से कहता है तुम्हें कहो थो न, परफ्यूम, पाउडर और साबुन से दस बार नहा न लेकिन तुम्हें तो पता है न, कि मुझे पसीने छूड़ती ही है, चाही कितना भी कुछ भी करलू और उनकी ये बात, बगल में खड़ी एक बुड़ी औरत सुन लेती है, और वो बबाहल मचा देती है हरे बापरे, ये गंदी महग तो यहां से आ रही है, रनवीर की बीवी से देखो तो, पूरे कपड़ी भी गए इसके पसीने से सबी रनवीर और अक्षरा पर बहुत हसते हैं, रनवीर घर जाने की बाद अक्षरा को खुब डाटता है मिला दिना पानी में मेरी पूरी मैनत से कमाई हुई इजत अरे अक्षरा बहु किस मिट्टी की बनी हो तो, जो पसीने का जरना बैता ही रहता है तुम्हारे पतन से बारा मैने और चौवी सो घंटे नान स्टोफ अरे अभी तो इस कलमुहे के कलेज़को ठंडक पड़ी होगी लोगों के कुंडले में मारकेश दोश होता है लेकिन हमारी बहु के कुंडली में पसीना दोश है अक्षरा को अपने सिसराल वालों की बाते सुनकर बहुत बुरा लगता है लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं कहती और अपने पसीने बहने को अपनी गल्ती मान कर चुप रह जाती है दिन बीचते जाते हैं, गर्मी का प्रकोब बढ़ते जाता है और अक्षरा के लिए गर्मी और भी बड़ी मुसिबत बन जाती है उसे पसीने से पूरे हाथ, पाउ, गले, चेहरे और बदन पर घमोर्या आ जाती है जिसके कारण उसे खुब जलन मैसूस होती है बहुत जलन हो रही है माजी ने एसी का रिमोट भी छुपा के रखा है इसलिए ताकि मैं एसी ना लगाऊं और बिजली का बिल पच जाए मम्मी जी बहुत आग लग रही है अक्षरा जाकर बाल्टी भरपानी अपने आप पर डाल दीती है तब जाकि उसे थोड़ी सी राहत मिलती है अक्षरा के पसीने से तंग आकर कौशलिया अब दिन रात घर में अगरबत्ती और अरोमा केंडल जलाती अच्छा हुआ जो रनवीर नहीं है खुश्बु वाली मौमबत्तिया ला करती इनसे हर जगा अच्छी महका रही है लेकिन तभी वहाँ पर बाजार से सामान लाकर पसीने से लदी हुई अक्षर आ जाती है और उसके पूरे बदन से बद्बु आ रही थी और बाल तो पूरे पसीने से भीग गय थे और फर्ष पर पसीने की बूंदे भी टपक रही थी और ये बद्बु इतनी तेज होती है कि मौमबत्य और अगरबत्य की महक को फेयल करते ति है और अगयी करमजली इसके बदन के पसीने ने तो इतनी महंग सुगंद वाली मौमबत्य और अगरबत्य के खुशबू के दाद भी ख़क्टय कर दिये बाहर इतनी भीशन गर्मी है मम्मी जी ऐसा लग रहा है मानो हम किसी ओवन में बंद हो गये हो और केक की तरह बेग हो रहे हो दिन बदिन अक्षरा का पसीना दिश्वार कर देता है सब का जीना कभी वो सोते समय पूरे बैट के साथ साथ साइड में रखे हुए रनवीर की important files को अपने पसीने से भिगा देती तो कभी वो गर्मी से अपने बालों में हुए जूओं को गल्ती से खाने में मिला देती हायो रब्बा, आज तो हादी हो गई, खाने में जूओं है अक्षरो बस बहुत हुआ, अब और नहीं अब तुम सीधा अपना backpack करो और अपने माई के shift हो जाओ बिल्कुल सही कहा रहा है रनवीर, हमें नहीं चाहिए ऐसी पसीने वाली बहुत अक्षरा रोने लगती है और कहती है ठीक है मैं चली जाती हूँ, फिर कभी इस घर की दहलीश पार नहीं करूंगी, बाई अक्षरा रोन्दी सूरत लिए घर से निकल जाती है शाम में जब रनवीर अक्षरा के माई के फोन लगाता है, तब उसे पता चलता है कि अक्षरा तो अब तक घर गई ही नहीं इस बात को सुनकर रनवीर, कौशलिया और ब्रीज मोहन तीनो डर जाती हैं और चिंता ग्रस्त हो जाती है आयो रब्बा, आप कहां डूंड है हम अक्षरा बहु को मुझे एक जगह पता है ममी, जब भी अक्षरा का mood off होता है तो वो वहीं पर जाकर बैठती है रनवीर, कौशलिया और ब्रीज मोहन तीनो एक नदी के किनारे जाते हैं जहां रात के अंधिरे में अक्षरा नदी की साइट की बैंच पर बैठे हुए बिलख बिलख कर रो रही थी रनवीर तुरंट जाकर अक्षरा के गले लग जाता है और उसे तीनों माफी मांते हैं अक्षरा भू, आमें माफ कर दो, तुम्हें पसीन आना नेच्रल है लेकिन तुम जान बुझ कर नहीं करती हो ये और हमने तुम्हें गुस्से में क्या क्या नहीं कहा हाँ अक्षरा बहु प्लीज माप कर दे बेटा तेरे इस पसीने को ना मैं यो मिंटों में चुटकी बजा कर आयरवेदिक और घरेलू उपायों से भगा दूँगी तू देखना बेटा हाँ और अगर उससे भी ना हुए तो मेरे पहचान में मेरा एक डॉक्टर तोस्त है तुम्हारे इस पसीने की तकलीफ का हम सब मिलकर डट कर सामना करेंगे इस तरह सिसराल वाले आयरवेदिक उपायों से अक्षरा के पसिने की तकलिफ को मिटा देते हैं और अब उसे मामूली पसिना ही आता है और वो एक सुखी और चैन भरी जिंदगी बिताने लगती है झाल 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 झाल